Hello friends, welcome to our channel Learning Notebook. आज इस वीडियो में हम क्लास फाइव maths का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं, जो है Unitary Method. तो फ्रेंड्स, आज इस Unitary Method को मैं आपको बहुत ही अच्छे से डिटेल में प्रैक्टिस क्वेश्चन सॉल्व कर करके सिखाने वाली हूँ, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। और अगर आपको क्लास फाइव का कोई और सब्जेक्ट समझना हो, जैसे कि ईवीएस या इंग्लिश ग्रामर या कोई और सब्जेक्ट, तो हमने अपने चैनल Learning Notebook पर क्लास फाइव का पूरा सिलेबस कवर करा हुआ है, आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। So now let's start with unitary method. Unitary means a single और वन इंडिविजुअल यूनिट। तो सबसे पहले यूनिटरी का मतलब क्या होता है? यूनिटरी का मतलब होता है एक चीज, सिंगल या इंडिविजुअल चीज। जब हम किसी एक चीज की बात करते हैं यानी हम यूनिटरी की बात कर रहे हैं। Unitary method aims at finding out the value of one unit and then use it to find the value of multiple units. Friends, इस लाइन को समझना बहुत जरूरी है। देखिए, यहाँ पर मैंने दो बात बोली है। Unitary method aims at finding out the value of one unit. तो पहले इसको समझते हैं। तो Unitary Method से हम पहले एक चीज की वैल्यू निकालते हैं। जैसे कि अगर हमें दस चीजों की वैल्यू गिवन है और हमसे एक चीज की वैल्यू पूछी गई है, तो वो हम Unitary Method की हेल्प से निकालेंगे। ठीक है। अब सेकंड बात मैंने क्या लिखी हुई है, then use it to find the value of multiple units. अब अगर क्वेश्चन में मैंने आपको बताया कि दस चीजों की वैल्यू गिवन थी, हमने एक चीज की वैल्यू निकाल ली। अब उसी क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि अट्ठारह चीजों की, उन्हीं अट्ठारह चीजों की वैल्यू क्या होगी, तो हम क्या करेंगे, हम पहले एक चीज की वैल्यू निकालेंगे और फिर उसकी मदद से हम अठारह चीजों की वैल्यू निकालेंगे। ठीक है, अठारह ऑब्जेक्ट्स की, अठारह यूनिट्स की वैल्यू निकालेंगे हम। तो Unitary Method का ये एम होता है, to find out the value of one unit and then use it to find the value of multiple unit. आइए कुछ क्वेश्चंस के थ्रू हम इसे और अच्छे से समझते हैं। twenty pens cost rupees four hundred, how much does one pen cost? तो यहां पर बताया गया है कि ट्वेंटी पेन्स, बीस पेन की कॉस्ट है फोर हंड्रेड रुपीज और हमसे पूछा गया है कि एक पेन की कॉस्ट कितनी होगी। देखिए यहाँ पर एक पेन की कॉस्ट पूछ रहा है। अभी मैंने आपको बताया था कि यूनिटरी मतलब वन, तो इसका मतलब कि यहाँ पर Unitary Method यूज होगा। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि ये क्वेश्चन Unitary Method का है। हमसे यहाँ पर एक पेन की कॉस्ट पूछी गई है, यानी हमें यहाँ Unitary Method यूज करना है। सो लेट्स सी कि इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे।
तो क्वेश्चन में हमें 20 पेन्स की कॉस्ट गिवन है। कितनी है वो? 400 रुपीस। तो इससे हम एक पेन की कॉस्ट निकालने के लिए क्या करेंगे? We will divide 400 by 20। तो जो टोटल कॉस्ट हमें गिवन है उसको हम ऊपर लिखेंगे और उसको डिवाइड करेंगे नंबर ऑफ पेन से। इससे हमें क्या मिलेगी? एक पेन की कॉस्ट मिलेगी और इसे हम कहते हैं unitary method. So let's solve this. Zero से जीरो को हम कैंसिल कर देंगे, काट देंगे। Now two into twenty equals to forty. So we get the cost of one pen as rupees twenty. तो फ्रेंड्स ये है Unitary Method जिससे हम क्वेश्चन बहुत ही आसानी से सॉल्व कर पाते हैं। Now let's see the next question. 20 pens cost rupees 400. Find the cost of 30 pens. तो यहाँ पर फ्रेंड्स अब हमें वो 20 पेन्स की कॉस्ट तो वही गिवन है, पर अब हमें कॉस्ट फाइंड करनी है 30 पेन्स की। अभी लास्ट क्वेश्चन में हमने कॉस्ट फाइंड करी थी सिर्फ एक पेन की, अब उस एक पेन की कॉस्ट से हमें 30 पेन्स की कॉस्ट फाइंड करनी है। तो इस क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम एक पेन की कॉस्ट निकालेंगे जैसे कि अभी हमने लास्ट क्वेश्चन में निकाली थी, और फिर उससे हम 30 पेन्स की कॉस्ट निकालेंगे। तो आइए ऐसे ही सॉल्व करते हैं इसको हम। 20 pens cost rupees 400, so one pen की कॉस्ट क्या होगी? 400 डिवाइडेड बाय 20। अब देखिए अब हमें 30 पेन्स की कॉस्ट निकालनी है, तो इसको हम इधर सिंप्लीफाई नहीं करेंगे। अभी जैसे हमने पहले किया था क्योंकि उसमें तो हमें एक पेन की ही निकालनी थी, पर अब हमें इससे 30 पेन्स की निकालनी है, तो इधर इसको हम सिंप्लीफाई नहीं करेंगे। अब नेक्स्ट क्या करेंगे, हम 30 पेन्स की कॉस्ट फाइंड करनी है, तो वो क्या होगी, एक पेन की कॉस्ट जो ये है मल्टीप्लाइड बाय 30 है ना, एक पेन की कॉस्ट को अगर हम 30 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगी 30 पेन्स की कॉस्ट। तो ये होगी वो कॉस्ट। अब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे, तो इधर देखिए हमने इसको करा सिंप्लीफाई, जीरो से जीरो कैंसिल कर दिया है and two into two hundred equals to four hundred. तो अब हमारे पास क्या बचा है, two hundred into three which is equals to rupees six hundred. तो ये है 30 पेन्स की कॉस्ट, ठीक है। तो ये देखो हमने इसको सॉल्व करा है Unitary Method से। अब फ्रेंड्स कई बार कुछ बच्चों को इसमें कंफ्यूजन होती है कि भाई हमें क्या चीज लेफ्ट हैंड साइड पे लिखनी है और क्या चीज राइट हैंड साइड पे लिखनी है। तो कोई क्या करता है, वो सोचता है कि शायद मेरे को 400 इधर लेफ्ट में लिखना था और 20 पेन्स इधर राइट में लिखने थे, तो ऐसे कंफ्यूजन होती है। तो इसके लिए मैं आपको एक बात बता देती हूँ। देखिए क्वेश्चन में हमें क्या फाइंड करना है, क्वेश्चन में हमें फाइंड करनी है कॉस्ट ऑफ 30 पेन्स, ठीक है। तो हमें कॉस्ट फाइंड करनी है, तो जो चीज फाइंड करनी होती है उसको हम इधर राइट हैंड साइड में लिखते हैं।
और जो हमें गिवन होता है, जैसे यहाँ पे 30 पेन्स, 20 पेन्स, ये सब चीज गिवन है, तो उसको हम लेफ्ट हैंड साइड में लिखेंगे। ठीक है, तो जो चीज हमें फाइंड करनी है, हमें कॉस्ट फाइंड करनी है, तो वो आनी चाहिए राइट हैंड साइड पे। तो ये चीज आप याद रखिए, इससे आपको फिर जब ये स्टेटमेंट्स वगैरह बनाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। Let's see next question. There are total 220 pages in two books. How many pages are there in three such books? तो देखिए इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि टू बुक्स में 220 पेजेस हैं। ठीक है, दो बुक्स में इतने पेजेस हैं, तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ऐसी तीन बुक्स में कितने पेजेस होंगे। ठीक है, ये क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम Unitary Method से पहले तो एक बुक के पेजेस निकालेंगे कि एक बुक में कितने नंबर ऑफ पेजेस होंगे, और फिर उसकी मदद से हम तीन बुक्स के नंबर ऑफ पेजेस फाइंड करेंगे। So let's solve this question. We are given two books have 220 pages. तो इसका मतलब एक बुक में कितने नंबर ऑफ पेजेस होंगे, उसको फाइंड करने के लिए we will divide 220 by 2। ठीक है, अब मैं इधर इसको सिंप्लीफाई नहीं कर रही क्योंकि मेरे को तीन बुक्स के नंबर ऑफ पेजेस निकालने हैं, तो मैं नीचे उसको सिंप्लीफाई करूंगी। तो ऐसी तीन बुक्स में कितने पेजेस होंगे, एक बुक के pages multiplied by 3। Now let's simplify this. We will get 110 into 3 which is equals to 330 pages. तो ऐसी तीन बुक्स में 330 पेजेस होंगे। Let's see the next question. Cost of 6 books is rupees 720. What is the cost of 4 books? तो यहाँ पे हमें 6 बुक्स की कॉस्ट गिवन है and we have to find out cost of 4 books. तो इसे भी हम ऐसे ही करेंगे। First we will find out cost of 1 book. ठीक है, तो देखिए हम क्या लिखेंगे, cost of 6 books equals to rupees 720. अब हम क्या फाइंड करेंगे, cost of 1 book which will be 720 divided by 6, है ना, जो बुक्स की टोटल कॉस्ट है उसको हम 6 से डिवाइड कर लेंगे। अब इसको हम यहीं पर ऐसे ही लिखे रहने देंगे, इसको इधर सिंप्लीफाई नहीं करेंगे। Next we have to find cost of 4 books. तो उसके लिए हम कॉस्ट ऑफ 1 बुक जो ये है इसको मल्टीप्लाई करेंगे 4 से। Now we are going to simplify it. So let's do it. 6 into 120 equals to 720. So we are left with 120 into 4, which is equals to 480. So cost of 4 books is rupees 480.
Next question, a box of 50 chocolates weighs 900 grams. What is the weight of 30 chocolates? तो यहाँ पर हमें 50 चॉकलेट्स का वेट गिवन है 900 ग्राम। हमें फाइंड करना है 30 चॉकलेट्स का वेट, ठीक है। तो जो चीज हमें फाइंड करनी है, क्या फाइंड करना है? वेट। तो उसको हम राइट हैंड साइड में लिखेंगे। तो हम लिखेंगे 50 chocolate weighs equals to 900 grams, ठीक है, क्योंकि जो चीज फाइंड करनी है वो हमने इधर लिख ली है। तो हम इसको क्या करेंगे, पहले हम फाइंड करेंगे वन चॉकलेट का वेट, वो क्या होगा 900 डिवाइडेड बाय 50। अब इसकी मदद से हम 30 चॉकलेट्स का वेट फाइंड करेंगे। सिंपली इसको वन चॉकलेट के वेट को हम मल्टीप्लाई कर देंगे 30 से। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं, 0 से 0 को हम कैंसिल कर देते हैं, then 5 6 30। So we are left with 90 into 6 which is equals to 540। तो 30 चॉकलेट्स का वेट है 540 ग्राम्स, ठीक है। Now the question is, a worker is paid rupees 750 for 6 days work. If he works for 24 days, how much will he get? So this question is saying कि एक वर्कर को six, uh, sorry, 750 rupees मिलते हैं 6 डेज के काम के। अगर वो 6 दिन काम करता है तो उसको 750 रुपीज मिलते हैं। तो अगर वो 24 डेज काम करे तो उसको कितने पैसे मिलेंगे? तो हमें इधर फाइंड करना है, एक तरह से रुपीस फाइंड करने हैं ना कि कितने पैसे उसको मिलेंगे। तो रुपीस को हम राइट हैंड साइड पर रखेंगे। तो हमने इधर लिख लिया for 6 days he is going to get rupees 750। तो हम पहले एक दिन के, अ, पैसे फाइंड करेंगे कि उसको एक दिन के काम के कितने मिलते हैं, वो क्या होंगे 750 डिवाइडेड बाय 6। बस अब 24 डेज के पैसे कैलकुलेट करने के लिए हम वन डे के पैसे को मल्टीप्लाई कर देंगे 24 से। Now let's simplify it. 6 4 ज़ा 24. So 750 into 4 equals to 3000. तो 24 डेज के काम करने के वर्कर को मिलेंगे रुपीज 3000।